नमस्कार, मैं हूं अंशिता। खुद एमएसपी का राग छेड़ने वाले modi जी आज किसानों पर आंसू गैस के गोले छुड़वा रहे हैं, लाठी डंडे पड़वा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले ये सुन लीजिए जो खुद modi जी का कथन है।
पानी का खर्चा, मजदूरी का खर्चा, बिजली का खर्चा, बीज का खर्चा, खाद का खर्चा, दवाई का खर्चा, जितना भी उसकी लागत लगती है, उस लागत के ऊपर उसका 50 प्रतिशत प्रॉफिट गिन लिया जाएगा और उसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस से खरीदा जाएगा। अब कोई अब कोई किसान को लूट नहीं पाएगा।
तो सुन लिया आपने, खुद modi जी ने कहा था कि फसलों पर लगने वाली लागत के ऊपर 50% एमएसपी देंगे। अब सवाल ये है कि जब खुद modi जी एमएसपी का राग अलाप रहे थे तो फिर एमएसपी पर कानून गारंटी देने में सरकार को क्या दिक्कत है? सरकार तारों, बैरिकेड्स, आंसू गैस से किसानों का रास्ता रोक रही है, लेकिन एमएसपी का रास्ता साफ क्यों नहीं कर रही? हालांकि लोग तंज कस रहे हैं कि modi और उनकी सरकार के दावे और वादे हवा हवाई ही हैं, क्योंकि किसानों को लेकर अब तक कई वादे सरकार कर चुकी है। खुद modi ने सरकार बनते ही पहली मीटिंग में किसानों का कर्ज माफ करने का भी वादा किया था। यही नहीं, 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का भी वादा किया था।
कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद पहली ही मीटिंग में पहला ही काम किसानों की कर्ज माफी का कर दिया जाएगा। और मैं खुद मैं खुद इस काम को करवा के रहूंगा, ये मेरी जिम्मेवारी मान लीजिए।
इसके बाद जब किसानों से माफी मांगते हुए आंदोलन स्थगित करने की अपील की गई, उस समय भी सरकार ने किसानों की सभी मांगे मानने का आश्वासन दिया था और 3 महीने का समय मांग लिया था। लेकिन 2 साल बीत चुके हैं और किसानों को एमएसपी गारंटी कानून नहीं मिला, बल्कि पुलिस से लाठी डंडे मिल रहे हैं। अब मुख्य सवाल पर आते हैं कि आखिर एमएसपी गारंटी कानून देने में सरकार को दिक्कत क्या है, जबकि आंकड़े बताते हैं कि बीते 10 सालों में कई फसलों पर दी जाने वाली एमएसपी दोगुनी ही हो चुकी है। इस पर जानकारों का यह भी दावा है कि कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए सरकार किसानों को गारंटी देने को राजी नहीं है। इसे विस्तार से समझते हैं। तो जानकारों का कहना है कि खेती किसान से जो निकलता है वो फैक्ट्रियों के लिए रॉ मटेरियल है, कच्चा माल। अगर रॉ मटेरियल के दाम बढ़ जाएं तो लाजमी है कि इंडस्ट्री का प्रॉफिट कम हो जाएगा। इसलिए सरकार पर यह भी आरोप लग रहे हैं कि सरकार कुछ कॉर्पोरेट प्लेयर्स को नफा पहुंचाना चाहती है।
इसीलिए किसानों के पक्ष में निर्णय नहीं ले रही। अगर सरकार एमएसपी का कानून बना दे तो केवल मुनाफे के लिए काम करने वाली कंपनियों के लिए मुश्किल बढ़ जाएगी। कहां वो दाम तय करती हैं, जितने पर चाहे फसल खरीदती हैं, कानून बन जाएगा तो बेस प्राइस सेट हो जाएगा, किसान उनको घाटे पर फसल बेचेगा ही नहीं। जबकि कुछ जानकारों का तो ये भी कहना है कि अगर एमएसपी पर कानून बन जाए तो देश की जीडीपी डबल डिजिट में दौड़ेगी। जब देश की 50% आबादी यानी कि किसानों के पास पैसा आएगा तो खर्च भी होगा, पैसे का फ्लो मार्केट में सरकेगा तो अर्थव्यवस्था की स्थिति बेहतर ही होगी। बावजूद इसके सरकार किसानों पर बल प्रयोग करवा रही है, पुलिस किसानों को धमका रही है, बॉर्डरों से तमाम वीडियो सामने आए हैं जो सोचने पर मजबूर कर रहे हैं कि देश के अन्नदाताओं के साथ सरकार कैसे अपराधियों जैसा सलूक करवा रही है। इसे देखकर तो स्वामीनाथन की बेटी तक का बयान आ गया था। उन्होंने कहा था कि अन्नदाताओं के साथ अपराधियों जैसा व्यवहार ना करे सरकार। तो खुद को किसानों के हितैषी बताने वाली सरकार के सामने अभी कई मुद्दे हैं जिन पर विचार विमर्श होना चाहिए। सारे स्टेक होल्डर से बात करके एक निष्कर्ष पर पहुंचना चाहिए। किसानों और सरकारी खजाने को बराबर तवज्जो दी जानी चाहिए। देश के लिए खेत भी उतने ही जरूरी हैं जितनी फैक्ट्रियां। दोनों अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए साथ में काम कैसे कर सकती हैं, इस पर सरकार को सोचना चाहिए। वहीं जानकारों का तो ये भी कहना है कि अगर सरकार किसानों की मांगे मान लेती है तो उन पर जबरदस्त वित्तीय भार आ जाएगा, जिस वजह से भी सरकार एमएसपी गारंटी कानून नहीं ला रही है। अगर सरकार एमएसपी वाली सभी 23 फसलों का पूरा उत्पादन खरीद ले तो सरकारी खजाने का बोझ बहुत बढ़ जाएगा। अगर सरकार केवल मंडियों से वही फसलें खरीदे जिनका बाजार भाव एमएसपी से कम है, तो भी सरकार को वित्तीय वर्ष 2023 के लिए लगभग 6 लाख करोड़ रुपए चाहिए ही होंगे। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर पर जो खर्च आएगा वो अलग से। तो 2016 से 2023 तक नरेंद्र मोदी सरकार ने कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर पर सड़सठ लाख रुपए खर्च किए हैं। अगर एमएसपी गारंटी को लागू कर दिया जाता है तो सरकार पर बोझ बढ़ेगा, इसीलिए सरकार इससे बच रही है। तो अब सवाल ये भी है कि आखिर किसानों को एमएसपी चाहिए क्यों? तो इसको लेकर जानकारों का कहना है कि अगर बाजार में अमुक फसल का दाम गिर भी जाए तो किसान आश्वस्त रहता है कि कम से कम सरकार तो उसकी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद ही लेगी। ये किसानों के हित के लिए बनाई गई एक व्यवस्था है। एमएसपी तय करती है कि कृषि मंत्रालय के तहत आने वाली संस्था कृषि लागत और मूल्य आयोग यानी सीएसीपी अभी सरकार कुल 23 फसलों पर एमएसपी देती है। इनमें सात तरह के अनाज हैं जैसे धान, गेहूं, मक्का, बाजरा, ज्वार, रागी और जौ। वहीं पांच तरह की दालें हैं, चना, अरहर, उड़द, मूंग और मसूर। इसमें सात तरह के तिलहन है, रेपसीड, सरसों, मूंगफली, सोयाबीन, सूरजमुखी, तिल, कुसुम, निगर सीड। और चार व्यावसायिक फसलें हैं जैसे कपास, गन्ना, खोपरा, कच्चा जूट।
हालांकि इसमें पेच ये है कि एमएसपी सरकार की नीति है, कोई कानून नहीं है। सरकार एमएसपी घटा भी सकती है और बढ़ा भी सकती है। और सबसे बड़ी बात जिससे किसान डरते हैं वो ये है कि इसे बंद भी कर सकती है। इसीलिए किसान चाहते हैं कि सरकार एमएसपी गारंटी कानून बनाए। अब अगर आंकड़ों की बात करें तो आंकड़ों के मुताबिक बीते 10 सालों में सरकार ने फसलों पर एमएसपी बढ़ाई है। कुछ कुछ फसलों की एमएसपी दोगुनी हो गई है। 2014-15 में चावल पर एमएसपी था 1345 रुपए प्रति क्विंटल। 2023-24 में ये बढ़कर 2203 रुपए प्रति क्विंटल हो गया। बीते 10 सालों में ज्वार हाइब्रिड पर मिलने वाली एमएसपी 1500 रुपए से बढ़कर 3180 रुपए प्रति क्विंटल हो गई है। बाजरा 1250 रुपए से 2500 रुपए प्रति क्विंटल और रागी 1500 रुपए से बढ़कर 3846 रुपए प्रति क्विंटल हो गया। बावजूद इसके किसानों की दूसरी प्रमुख मांग ये है कि एमएसपी तय करने के लिए स्वामीनाथन रिपोर्ट का आसरा लिया जाए, उसमें सुझाए फॉर्मूले से एमएसपी निकाला जाए। लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक किसानों को वो नहीं दिया जा रहा है जो स्वामीनाथन कमेटी ने सिफारिश की थी। तो अब की बात करें, फिलहाल स्थिति ये है कि पंजाब हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर किसान अपनी मांगों को लेकर जमा हैं। सरकार के साथ 3 दौर की बातचीत हो चुकी है। अब किसानों को चौथे दौर की बातचीत का इंतजार है। हालांकि जानकारों का मानना है कि अभी 3 दौरों की बातचीत में कोई हल नहीं निकला, तो चौथे दौर में भी कोई हल निकलने की उम्मीद बेहद कम है। ऐसे में सवाल ये ही है कि क्या कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए एमएसपी गारंटी कानून नहीं ला रही है सरकार? तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, व्हाट्सएप पर फॉलो कीजिए। हमें बताइए आपको हमारे वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइए। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।